अगर akshay kumar स्टारर Ram Setu को टॉपिक सिलेक्शन के लिए नंबर दिए जाएं तो पांच में से दस सितारे। अगर राइटर डायरेक्टर अभिषेक शर्मा को ऑडियंस का मूड भांपने का प्राइज दिया जाए तो नोबेल प्राइज भी कम रहेगा। और अगर प्रोड्यूसर्स को पैसा वसूल पॉपकॉर्न एंटरटेनमेंट ही बनाना था तो शायद उन लोग सक्सेसफुल हो चुके हैं। लेकिन अगर आप मुझसे पूछोगे कि भाई Ram Setu पिक्चर कैसी है, तो यह सवाल का जवाब देना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि लाख खामियां के बावजूद, हजार नेगेटिव रिव्यूज के बावजूद यह पिक्चर साल का सबसे बड़ा हिट भी बन सकता है। लेकिन क्यों आप पूछोगे? क्योंकि भाई Ram Setu पिक्चर नहीं है, यह एक इमोशन है जो दिल से आता है। इस इमोशन को समझने के लिए फिल्म रिव्यू नहीं, Ram Setu का पॉलिटिकल एंड सोशल रिव्यू की आवश्यकता है। Ram Setu, जिसका नाम एडम्स ब्रिज भी है, एक करीबन 50 किलोमीटर लंबा लाइमस्टोन शोल है भारत के रामेश्वरम और श्रीलंका के मन्नार आइलैंड के बीच। इस स्ट्रक्चर का महत्व दोनों हिंदू और मुस्लिम माइथोलॉजी में आपको मिलेगा। हिंदुओं का मानना है कि श्री राम ने सेतु को बनवाया था ताकि अपनी सेना के साथ वो लंका पर आक्रमण कर सके और रावण का नाश कर सके। इस्लामिक लेजेंड में कहते हैं कि आदम ने इस ब्रिज का इस्तेमाल किया था श्रीलंका में जाकर, फिर वो एडम्स पीक तक पहुंचे जहां उन्होंने एक हजार साल का पश्चाताप किया, वो भी एक पैर पर खड़े होकर। यह इतिहास का क्रैश कोर्स मैं इसलिए दे रहा हूं क्योंकि Ram Setu movie सुपरहिट होगी या नहीं, इसमें इतिहास का बहुत बड़ा योगदान होगा, ना कि ऐसी छोटी मोटी चीजें जैसे story, dialogue, VFX, sets, acting. अरे यार, ये सब तो नॉर्मल पिक्चर में होता है, यहां बात अलौकिक हो रही है। दशकों से Ram Setu को लेकर दो विचारधाराएं हैं। एक साइंटिफिक ओपिनियन कि Ram Setu एक नेचुरल स्ट्रक्चर है जो कि टेक्टोनिक मूवमेंट्स और कोरल्स में सैंड फंसने के वजह से बनी। दूसरी जो विचारधारा है is a faith based opinion कि ये मेगा स्ट्रक्चर सात हजार साल पहले भगवान श्री राम ने बनवाई थी। Ram Setu movie एक बहुत ही सच्चे और विवादास्पद घटना से शुरू होती है। दो हज़ार चार में अपने कार्यकाल खत्म होने से बिल्कुल पहले अटल बिहारी वाजपेयी की एनडीए सरकार ने तीन हज़ार पांच सौ करोड़ का सेतु समुद्रम शिपिंग कैनाल प्रोजेक्ट को मंजूरी दी थी। प्लान यह था कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में एक तिरासी किलोमीटर लंबा डीप वाटर चैनल बने, जिससे बड़े शिप्स आसानी से दो देशों के बीच में आ जा पाए। साथ ही साथ एडम्स ब्रिज का एक हिस्सा काटकर एक शिपिंग लेन खोलने का इरादा था, जो ईस्ट इंडिया और वेस्ट इंडिया के बीच में शिपिंग टाइम बहुत कम कर देता, डीजल की खपत भी कम होती। अभी फिलहाल पूरा श्रीलंका घूम के जाना पड़ता है ईस्ट टू वेस्ट। वैसे यह प्लान कोई नया नहीं है, एटीन सिक्सटीज से इस पर विचार विमर्श चलता आया है अंग्रेजों के टाइम से। वाजपेयी सरकार ने मंजूरी दी, मनमोहन सरकार ने इसका उद्घाटन किया प्रोजेक्ट का दो हज़ार पांच में, <laughs> और फिर घटी दुर्घटना।
जैसा कि Ram Setu पिक्चर के ओपनिंग में दिखाया गया है, रिलीजियस ग्रुप्स ने इस प्रोजेक्ट का विरोध किया। जवाब में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, यह सच्ची बात बता रहा हूं, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कोर्ट में एक एफिडेविट दाखिल की और Ram Setu का मैन मेड होने की पॉसिबिलिटी को खारिज कर दिया। इतना ही नहीं, जले पे नमक छिड़का गया। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि वाल्मीकि रामायण और रामचरितमानस बाय तुलसीदास और बाकी सारे जो माइथोलॉजिकल टेक्स्ट्स हैं वो भारत का लिटरेरी इतिहास तो है, जरूर है, लेकिन इन्हें हम फैक्चुअल हिस्ट्री नहीं मान सकते हैं और इनमें लिखी घटनाएं सच में नहीं घटी हैं। बताइए, एएसआई ने यह जो लिख दिया उसके बाद रियल लाइफ में भी काफी कांड हो गया था। एएसआई की ये जो दलील जो रियल लाइफ में दी गई थी सुप्रीम कोर्ट में, अक्षय पिक्चर में, पिक्चर की शुरुआत में यही लाइंस दोहराते हैं, क्योंकि after all Akshay is doctor Aryan Kulshreshtha, जो कि ना बाल कटवाने के लिए उनके पास टाइम है और ना श्री राम को मानने के लिए उनके पास टाइम है। वो एक आर्कियोलॉजिस्ट हैं, वो फैक्ट्स और साइंस को मानते हैं, भगवान को नहीं मानते हैं। अक्षय का ये जेएनयू टाइप एथीस्ट रूप देखकर लगा कि ए, ए, इनको क्या हो गया है, ए, ऐसी बातें करेंगे तो लोग छोड़ेंगे नहीं।
अबे क्या बच्चे की जान लेगा?
लेकिन पिक्चर अभी शुरू हुई है, अक्षय का भी हृदय परिवर्तन होता है, पर जैसा रियल लाइफ में होता है वैसा ही अक्षय के साथ पिक्चर की शुरुआत में होता है। रामायण पर ही सवाल खड़े कर देने के वजह से उन्हें सस्पेंड कर दिया जाता है एएसआई से। और जैसे रियल लाइफ में होता है, Ram Setu अब एक रिलीजियस अफेयर बन जाता है, उसकी भावनाएं आ जाती है लोगों के बीच में। पिक्चर में भी बिल्कुल ऐसा होता है। अब ये श्री राम के नाम पर यह पिक्चर आगे बढ़ती है। पिक्चर का एक मूल आधार है हिंदुओं के साथ जो सिविलाइजेशनल इनजस्टिस हुआ है, जो नाइंसाफियां हुई हैं, उसे उजागर करना, इतिहास के जो फॉल्ट लाइंस होते हैं उसे खुरेदना, चाहे वो अंग्रेजों का Ram Setu का नाम एडम्स ब्रिज बदल देना हो, शिपिंग इंडस्ट्री की मंशा की सेतु को तोड़ा जाए, या फिर अयोध्या के साफ साफ क्लियर एंड डायरेक्ट रेफरेंसेस, कूट कूट के ये एलिमेंट्स पिक्चर में भरे हुए हैं। पिक्चर के क्रिएटिव प्रोड्यूसर हैं डॉक्टर चंद्र प्रकाश द्विवेदी। जो नहीं जानते हैं, ये वही द्विवेदी जी हैं जिन्होंने सम्राट पृथ्वीराज को डायरेक्ट किया था। उस पिक्चर को मार्केट किया गया था हिंदुओं के लिए, ये पिक्चर बनाई गई है, लेकिन किसी कारण हेतु हिंदुओं ने ये पिक्चर ज्यादा बॉक्स माने थिएटर में जाकर देखा नहीं, बॉक्स ऑफिस में ये पिक्चर फ्लॉप हो गई। सवाल है कि इस बार श्री राम के नाम पर क्या लोग आएंगे हॉल में? क्या ये चमत्कार होगा अब बॉक्स ऑफिस में? क्योंकि चमत्कार तो चाहिए लेडीज एंड जेंटलमैन, क्योंकि उसके बिना ये पिक्चर साफ फ्लॉप है। क्योंकि करीबन ढाई घंटे में इस पिक्चर में और कुछ नहीं है। साइंस का बार बार कत्ल किया गया है, आर्कियोलॉजिकल प्रैक्टिसेस की धज्जियां उड़ाई गई हैं, पानी के कुछ मीटर नीचे जाने के लिए एक हजार फीट नीचे जाने वाली डीप सी डाइविंग सूट दिखाई गई है, स्टोरी लाइन का कोई सेंस नहीं बनता है, और एक सौ पचास करोड़ की फिल्म में अक्षय ने पता नहीं कितनी फीस ले ली है कि बाकी सब पिक्चर में फेक है। Helicopter fake, diving suit fake, ship भी फेक, acting तो फेक छोड़ दो।
अरे जैकलीन झगड़ा करते करते हेलीकॉप्टर क्रैश करवा देती है। सीक्वेंस ऐसा है कि डर नहीं आती है, हंसी आती है, क्योंकि खतरों के खिलाड़ी में आपको बेटर एक्शन सीक्वेंसेस मिल जाएंगे और असल का हेलीकॉप्टर भी मिल जाएगा। लेकिन फिर भी इस पिक्चर ने अच्छी ओपनिंग की है और हो सकता है ये आने वाले दिनों में वर्ड ऑफ माउथ चलते ये पिक्चर और भी ट्रैक्शन पकड़े। हाल ही में हमने कांतारा के बारे में भी बात की। 16 करोड़ की पिक्चर 200 करोड़ पार कर चुकी है सिर्फ एंड सिर्फ वर्ड ऑफ माउथ की वजह से। Ram Setu के साथ भी ऐसा हो सकता है अगर पिक्चर वो एक काम ठीक से कर ले जिसके लिए उसे बनाया गया है, जो कि है रिलीजियस सेंटिमेंट्स को एक्सप्लॉइट करना, लोगों की धार्मिक भावनाओं के बूते पर टिकट्स बेचना। देखिए, Ram Setu का आइडिया जो है वो काफी ब्रिलियंट है और साथ ही साथ अक्षय का जो कैरेक्टर है, जो एटलीस्ट थॉट है कि एक थोड़ा इंडियाना जोन्स होगा, थोड़ा निकोलस केज वाला नेशनल ट्रेजर होगा, इतिहास के खोज में मगन एक हीरो और उसके पीछे पड़े हुए हैं बदमाश गुंडे। अरे इसका तो फ्रेंचाइज बन सकता है पूरा का पूरा। हमारे देश और हमारी संस्कृति में इतने राज हैं, इतने अनआंसर्ड क्वेश्चंस हैं, लेकिन प्रोड्यूसर्स ने छोड़ा। अरे क्या करना है, अक्षय को पकड़ाओ मोटा चेक, चश्मा पहनाओ, बाल लंबे करवाओ, जैकलीन को लिपस्टिक पहनाओ और वो लारा क्रॉफ्ट वाला जरा लुक दे दो और धर्म को बस डाल दो खतरे में। लोग अपने आप ही थिएटर में भागे भागे चले आएंगे। अक्षय ने भी फीस लेते समय सोचा होगा, ये पिक्चर कर रहा हूं राम भरोसे, क्योंकि 3 साल से सूर्यवंशी को छोड़ के एक पिक्चर ना चल पाई उनकी। इस साल तो बच्चन पांडे, सम्राट पृथ्वीराज और रक्षाबंधन तीनों मेगा फ्लॉप। मैं सच में मानता हूं कि हमारे देश में Indiana Jones, National Treasure, Lara Croft और हमारे इतिहास को लेकर पिक्चरें बननी चाहिए, लेकिन ये अमर चित्रकथा लेवल, कॉमिक लेवल से बाहर आना पड़ेगा अगर आपको 70 एमएम पर उतरना है तो। अब प्रोड्यूसर्स का भी क्या कहें, उनकी क्या गलती है, हैं? सब तो धर्म की बैसाखी लेकर लोगों को उल्लू बनाने में बिजी है। कल ही की बात ले लो, अरविंद केजरीवाल ने भी कहा कि मैं क्यों पीछे रहूं, हैं? सभी कर रहे हैं, मैं भी करूंगा। मांग कर दी मोदी सरकार से कि करेंसी नोट पर लक्ष्मी जी और गणेश जी की छवि होनी चाहिए, भाई तभी होगी देश की वृद्धि।
एक फकीरी है आपके स्वभाव में।
लेकिन अगर गलती से पिक्चर नहीं चलती है, लोग हॉल में इस पिक्चर को रिजेक्ट कर देते हैं, तो हम इस बात की फिर कल्पना कर सकते हैं कि लोग अब इस फॉर्मूला को समझ चुके हैं, इससे ऊब गए हैं। धर्म और राष्ट्रवाद के एजेंडे पर पिक्चर को हिट बनाने का प्लान शायद फिर लोगों को समझ में आ गया है। और अगर ऐसा हुआ तो बहुत सारे एक्टर्स की करियर <laughs> खतरे में आ जाएगी।
मतलब मेरा तो इतना लाइफ खराब हो गया है, इतना लाइफ खराब हो गया है।
वैसे अगर आपको सच में फिक्र है Ram Setu के बारे में तो मैं आपको यह बता दूं कि 2018 में सेंटर ने सुप्रीम कोर्ट को यह आश्वासन दे दिया है कि सेतु समुद्रम शिपिंग कैनाल प्रोजेक्ट से Ram Setu पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। और ऑफ कोर्स काफी इकोलॉजिकल फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से यह प्रोजेक्ट एडम्स ब्रिज या Ram Setu की तरफ नहीं गया है, तो Ram Setu बिल्कुल सेफ है। आज के डेट में सुप्रीम कोर्ट में एक और दिलचस्प केस चल रहा है जो सुब्रमण्यम स्वामी ने दर्ज किया है कोर्ट में कि सुप्रीम कोर्ट सेंटर को आदेश दे कि Ram Setu को एक नेशनल हेरिटेज मॉन्यूमेंट घोषित कर दिया जाए।
अब सेंटर Ram Setu को मॉन्यूमेंट कैसे बोलेगी और कैसे घोषित करेगी, यह देखने वाली बात है। लेकिन हां, सरस्वती नदी और Ram Setu पर बड़ी बड़ी डींगे हांकने वाली सरकार ने पिछले आठ सालों में इसके बारे में क्या किया है, कितनी खोज की है, कितना पैसा लगाया है, आपको मालूम हो तो बता दीजिएगा कमेंट्स में। मुझे तो ना समझ में आया, मुझे तो रिसर्च में नहीं मिला। और साथ ही साथ अगर ये एपिसोड पसंद आया, ये सेमी रिव्यू और सोशल रिव्यू अगर आपको पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, वीडियो को थोड़ा सा पुश मिल जाता है, साथ ही साथ एडिटर भी खुश हो जाता है।
नेता टाइप आधा काम मत करो। SUBSCRIBE के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।